तो यार आप में से काफ़ी सारे लोगों ने सेल में आईफोन्स को परचेज़ किया है और आप ढूंढ रहे हो आईफोन्स के लिए Best tempered Glass. तो आज की वीडियो में मैं आपके आईफोन्स के लिए Best tempered Glass लेके आ चुका हूं। चाहे आपने सेल में कोई भी आईफोन परचेज़ किया हो, चाहे iPhone 15 हो, 15 Plus, 15 Pro Max, चाहे iPhone 14 की सीरीज़ हो, तो उन सभी के लिए Best tempered Glass लेके आ चुका हूँ। और ये आते हैं Gadgetshieldz की तरफ से। और मैं आपको बता दूँ, Gadgetshieldz मैं हर बार इस वजह से रिकमेंड करता हूँ क्योंकि एक तो उनकी प्राइसिंग काफ़ी सही रहती है, बिल्कुल मतलब अच्छी प्राइसिंग पर लॉन्च करते हैं ये, और साथ में इनकी जो प्रोटेक्शन है वो भी काफ़ी अच्छी मिलती है क्योंकि इनको काफ़ी टाइम से मैं यूज़ करता हुआ आ रहा हूँ। मैं जितने भी आईफोन्स लिए हैं सब पे मैं Gadgetshieldz का यहाँ पे प्रोटेक्शन यूज़ करता हूँ क्योंकि इसमें आपको मिलती है टू एक्स स्क्रैच रेजिस्टेंस, उसका सिरामिक की कोटिंग मिलती है, एंटी फिंगरप्रिंट होते हैं और साथ में काफ़ी थिन भी होते हैं और इसकी हार्डनेस भी काफ़ी अच्छी होती है। तो आज मेरे पास दो फ़ोन है, आप इन दोनों फ़ोन की कंडीशन देख लो। एक फ़ोन में मैंने एक नॉर्मल सा टेम्पर्ड ग्लास लगाया था जिसकी कंडीशन देखो बिल्कुल फिंगरप्रिंट से भर रखी है और बिल्कुल इसमें अच्छे से यहाँ पे लगा भी नहीं है, काफ़ी टाइम हो चुका है इसको लगाए हुए, तो इसमें बबल्स भी आ चुके हैं। तो यार Gadgetshieldz के साथ आपको ये दिक्कत देखने को नहीं मिलती। और साथ में दूसरा फ़ोन है iPhone 15 Pro Max, इसमें मैंने कोई भी टेम्पर्ड ग्लास नहीं लगाया आज तक। और आप देखो यहाँ पे कितने स्क्रैचेस और स्मजेस आ चुके हैं। तो जब भी आप अपना फ़ोन लें टेम्पर्ड ग्लास जरूर लगाना, नहीं तो स्क्रैचेस यहाँ पे बहुत सारे आ जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने कोई भी टेम्पर्ड ग्लास नहीं लगाया था और इस पर जो टेम्पर्ड है उसकी हालत आप देख सकते हो कैसे हो चुकी है। तो एक iPhone 15 Plus है, एक iPhone 15 Pro Max है। तो फटाफट से सबसे पहले मैं आपको अनबॉक्सिंग दिखा देता हूँ। ये Gadgetshieldz का iPhone 15 Plus वाला टेम्पर्ड ग्लास है और दूसरों में Pro Max का है। तो इसको जब आप खोलोगे तो आपको पूरी किट देखने को मिलती है। सबसे पहले यहाँ पे क्लीनिंग किट देखने को मिलती है जो आपको टेम्पर्ड ग्लास लगाने में हेल्प करेगी। उसके बाद आपको एक फ्रेम देखने को मिलता है ताकि आपका टेम्पर्ड ग्लास अच्छे से अलाइन हो पाए और आप इजीली अपने घर पे इसको लगा पाओ। उसके बाद आपको iPhone 15 Plus का यहाँ पे टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिलता है। तो कुछ इस टाइप का टेम्पर्ड ग्लास है जो कि बिल्कुल एज टू एज है और आपके फ़ोन को अच्छे से प्रोटेक्ट भी करेगा। तो फटाफट से इसे लगा के देखते हैं। तो लगाने से पहले ये जो मेरा पुराना टेम्पर्ड ग्लास है जो कि इसके ऊपर लगा हुआ है इसे हटा लेता हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम से हटा नहीं है। तो इसे फटाफट से पहले हटा लेते हैं। तो ये मैंने टेम्पर्ड ग्लास हटा लिया, इस पर काफ़ी स्मजेस और ये काफ़ी पुराना भी हो गया था। और अभी इसकी जो डिस्प्ले है बिल्कुल ब्रांड न्यू है क्योंकि न्यू आते ही इस पर टेम्पर्ड ग्लास लगा लिया था। टेम्पर्ड ग्लास को अपने फ़ोन पे अच्छे से लगाने के लिए सबसे पहले आपको नीचे कोई हार्ड बॉक्स रख लेना है, अपने घर के पंखे बंद कर लेने हैं। उसके बाद आपको जो क्लीनिंग किट देखने को मिलता है इसको ओपन करना है। तो यहाँ पे क्लीनिंग किट में देखते हैं क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आपको डस्ट ऑब्जर्व मिलता है, यहाँ पे वेट वाइप्स मिलती है और एक क्लीनिंग क्लॉथ मिलता है। तो सबसे पहले आपको ये जो वेट वाइप है उसे यहाँ पे टेयर करना है और वेट वाइप से अपने फ़ोन को अच्छे से क्लीन कर लेना है। वेट वाइप से क्लीन करने के बाद आपको जो यहाँ पे क्लीनिंग क्लॉथ देखने को मिलता है, इसका यूज़ करके जितना भी मॉइस्चर आपकी स्क्रीन पे बचा हुआ है वेट वाइप्स वाला उसको अच्छे से पोंछ लेना है ताकि कोई भी मॉइस्चर या फिर डस्ट पार्टिकल ना बचे। तो आपको अच्छे से देख लेना कोई डस्ट पार्टिकल तो नहीं है, कोई मॉइस्चर तो नहीं है या फिर कोई यहाँ पे स्मजेस तो नहीं है, ये अच्छे से चेक कर लेना और अच्छे से क्लीनिंग क्लॉथ से उसे हटा देना। तो क्लीनिंग क्लॉथ का काम हो जाए उसके बाद आपको सिंपली ये जो डस्ट ऑब्जर्वर है वो ले लेना है जो हमारे Gadgetshieldz के साथ देखने को मिलता है, और सिंपली इसे थोड़ा सा बेंड करना है और इसको अच्छे से एक बार देख लेना। अगर कोई आपको कॉर्नर में कोई भी यहाँ पे स्मजेस या कुछ भी देखने को मिलता है, कोई भी यहाँ पे छोटा डस्ट पार्टिकल होता है, उसे अच्छे से रिमूव कर देगा। उसके बाद आपको सिंपली अपना फ्रेम ले लेना है, जो फ्रेम आपको बॉक्स में मिला है उसको अच्छे से अपने आईफोन पे लगा देना है। ये इजीली आपके आईफोन पे लग जाएगा क्योंकि इसी के लिए कंपेटेबल है ये। और उसके बाद एक और बार आपको अपना डस्ट ऑब्जर्वर लेना है और अच्छे से अपने फ़ोन को क्लीन कर देना। बाय इन केस फ्रेम लगाते वक्त कोई डस्ट पार्टिकल आ गया हो तो वो भी अच्छे से क्लीन हो जाए। वैसे कोई दिख तो नहीं रहा, अगर बाय इन केस आ गया हो तो वो भी क्लीन हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको अपना टेम्पर्ड ग्लास लेना है जो हमें बॉक्स में देखने को मिला है। इसको साइड में टेयर करना, बिल्कुल स्क्रीन के ऊपर मत करना क्योंकि इसके अंदर डस्ट पार्टिकल होते हैं। ये इजीली यहाँ से पील ऑफ हो जाएगा। आराम आराम से पील करना, ज़्यादा जल्दी मत करना। और पील करने के बाद सिंपली आपको इस पर अलाइन करके इस पर रख देना है। बिल्कुल सिंपली ऐसे रखना है और इस पर रख देना है और ये ईजिली अपने आप लगना स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हो आप, अपने आप ही लगना स्टार्ट हो चुका है। आपको कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, सिंपली इसको लगने देना है। ये इजीली देख सकते हो अपने आप लग चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना फ्रेम निकाल लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हो एक छोटा सा बबल आ गया है, तो इसको आपको सिंपली टैप करना है। टैप करते ही ये बबल भी जो है छोटा सा ये भी गायब हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे आपको टैप करना है और टैप करते करते छोटा सा जो बबल है ये भी आपको थोड़ा साइड कर लेना है। अगर आपको कहीं भी बबल दिखे तो कुछ इसी टाइप से आपको थोड़ा प्रेस करना है हार्ड और ये जो पूरा बबल है पूरा गायब हो जाएगा। देख सकते हो पूरा अच्छे से लग चुका है, इसमें यहाँ पे एक भी बबल भी नहीं है। और साथ में आप एच टू एच प्रोटेक्शन देख सकते हो, बिल्कुल एच टू एच यहाँ पे प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाती है। और आपको जो इस टेम्पर्ड ग्लास का टच रिस्पॉन्स देखने को मिलता है वो आपको बिल्कुल ओरिजिनल स्क्रीन की तरह देखने को मिलेगा, बिल्कुल अच्छे से वर्क करेगा जैसे आपकी ओरिजिनल डिस्प्ले फील होती है, सेम टू सेम स्मूथनेस आपको इस वाले टेम्पर्ड ग्लास में देखने को मिलेगी। और इसमें आपको ओलियोफोबिक कोटिंग भी देखने को मिलती है, तो फिंगरप्रिंट भी बिल्कुल अट्रैक्ट नहीं होंगे। और ये तो मैंने आपको दिखाई दिया है एच टू एच प्रोटेक्ट करता है। तो फटाफट से अपने iPhone 15 Pro Max में भी मैं इस टेम्पर्ड ग्लास को लगाता हूँ। तो iPhone 15 Pro Max में भी मैंने इस टेम्पर्ड ग्लास को लगा लिया है और इसमें भी आप देख सकते हो इसमें बिल्कुल एच टू एच यहाँ पे प्रोटेक्शन दी है और एक भी बबल आपको देखने को नहीं मिलेगा। और साथ में यहाँ पे कवर के साथ भी फुली कंपेटेबल है, इस पीजन का कवर है और आप देख सकते हो फुली कंपेटेबल है, कोई भी बबल्स नहीं आ रहे हैं, काफ़ी अच्छे से कवर के साथ भी कंपेटेबल है। तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, काफ़ी बढ़िया टेम्पर्ड ग्लास है। अगर आपको लेना हो तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसे परचेज कर सकते हो। Thank you guys हमारी वीडियो देखने के लिए।